समिधान दिवस के उपलक्षमी नाकपुर शहर में विविद कारिक्रमों का आयोजन किया गया डॉक्टर बाबा साहिब अमेटकर ने 26 नवंबर 1909 को समिधान बनाकर देश को समर्पित किया था इस पर प्रतिवर्श 26 नवंबर को देश भर में समिधान दिन बनाया जाता है नाकपुर में भी जगा जगा विविद कारिक्रमों का आयोजन किया गया था सामाजिक नियाएव विशेश सहाइता विभाग और समिधान पाउंडेशन की और से आजादे के अमरत महुसब पर शुकरवार को अन्नाभाव साठी समारक दिक्षा भूमी से समिधान चौक तक समिधान राली का आयोजन किया गया था इस कारिक्रम में सैंट फॉल स्कूल के चात्रों ने गीत सादर किये सामाजिक न्याय विभाग की और से आयोजित इस कारिक्रम में बड़ी संख्या में लोग उपस्तित हुए थे शहर के समिधान चौक इस्तित डॉक्टर बाबासाइब अमबेटक की प्रतीमा को समिधान दिवस के उपलक्ष में राज्य के उर्जा मंत्री एवं नागपूर जिला के पालक मंत्री ने तिन राउत ने माले अरपन कर अभिवादन किया ये दोन वर्षे ही टिकले नाई आज भारताचे सविधान इतके वर्षे टिकलेला है बाबासाइब त्याडिकानी मनाले होते जेवा कुंजरुनी असास प्रश्ण दाडिकानी विचार लेला होता कुंजरु ये मोटन वेक्टि मात होते है या देशा मदे आणी त्यांचे विचार प्रगल्ब होते अशाक लोकानना उत्तर देताना बाबासाइब आननी सामाजिक आणी आर्तिक सम्ता जो परत या देशा मदे प्रगल्बइत होतना है तो परेंद या देशाला दोकार आना रहें त्यामुल आज या सविधान सबेच्चा दिशी आपन सर्वान नी बाबा साहिबांचे विचारा आत्मसाथ केले पाजे आणी दोशाज देशाच लोकतंत्र आणी लोकशाई दिकवली पाजे एवड़ा सांगोड मी आपना सर्व आनी जा परंपुजर आणी समता न्या यानी बंदुत्व ही 303 या सविधानाचा माध्यमातून या देशातल्या सववाशे करोड जनतेचा जनमान साथ भिनवली तैंचा रक्ता रक्ता तुरुजवली हा दिवस अत्यंत महत्वाचा है आनी या सविधाना मुलच अनेक व भजन पद्धती वेशबुशा अशा विवीद परंपरेत नटलेला असला तरी भारत ना एक सुत्रा है है या सविधानाचा मोठ ये अशा है आज प्रदान मंत्री नरेंदर जी मोदी अन्य देखिल सविधान सनमान दियुसाची गोशना के लिले असुन यास दिनाचा इसके साथी राश्रवादी कॉंग्रेस पार्टी नागपूर शहर और विवेद सामाजिक एवं राश्रनेतिक पार्टियों की और से समिधान चौक पर समिधान दिवस मनाया गया कैमरा परसन राजक्मा मोहर के साथ अभिशेक पांसी बीसी नीूस नागपूर